तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप यहाँ पे लाइव प्रूफ देख सकते हैं कि जिसने इस तरीके का चैनल बनाया वो इससे कितने रुपए अर्न कर रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं मंथली अर्निंग जो है वो छह सौ सत्तासी डॉलर से स्टार्ट है और ग्यारह हजार डॉलर तक मंथली अर्निंग कर रहा है और साल की साढ़े आठ हजार लगभग डॉलर हैं और उससे एक सौ बत्तीस के डॉलर तक ये साल की कमाई इससे कर रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने इसे हाईलाइट भी कर दिया है। और अगर हम इसे रुपीज में कन्वर्ट करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं छह सौ सत्तासी डॉलर सिक्स एट सेवन, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे छप्पन हजार से इसकी अर्निंग शुरू है और मंथली अर्निंग ग्यारह हजार डॉलर तक है। तो यहाँ पे अगर मैं ग्यारह हजार डालूं, ग्यारह हजार, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आठ लाख लगभग नौ लाख रुपए ये मंथली इस चैनल से यहाँ पे कमा रहा है। तो मैंने सबसे पहले आपको लाइव प्रूफ दिखा दिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं सिक्स एट सेवन डॉलर से ग्यारह हजार डॉलर यहाँ पे मैंने आपको सबसे पहले लाइव प्रूफ दे दिया है।
Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas three one tech में। तो फ्रेंड्स, अगर आप ये सोचते हैं कि gk क्वेश्चंस की वीडियो बना के आप YouTube से एक रुपया भी अर्न नहीं कर सकते, तो फ्रेंड्स मैंने आपको लाइव प्रूफ सबसे पहले इसीलिए दिया है। और जिसने इस तरीके का चैनल बनाया है वो इससे लाखों रुपए महीने के अर्न कर रहा है, आपने लाइव प्रूफ में भी देखा। तो अगर आप भी इस तरीके से YouTube से लाखों रुपए अर्न करना चाहते हैं और इसमें आपको ना तो वॉइस देने की ज़रूरत है ना ही चेहरा दिखाने की ज़रूरत है, बस आपको कॉपी पेस्ट करना है। तो इस तरह की वीडियो आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि किस तरीके से आपको gk क्वेश्चंस की वीडियो बनानी है, किस तरीके से उसमें एडिटिंग करनी है, किस तरीके से उसे अपलोड करना है, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में सिखाऊंगा। वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, इसलिए वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं, पहली बार मेरे चैनल के ऊपर आए हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे। तो सबसे पहले हम YouTube एप्लीकेशन के अंदर चलेंगे और मैं आपको सबसे पहले ये चैनल दिखाऊंगा जो इतनी सारी अर्निंग कर रहा है, जिसका मैंने आपको लाइव प्रूफ भी दिखाया। तो मैं सबसे पहले यहाँ पे सर्च करके आपको दिखाता हूँ कि gk क्वेश्चंस अगर आप इस तरीके की वीडियोस बनाते हैं तो आपको कितने ज़्यादा व्यूज़ यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो मैं यहाँ पे डालूँगा gk क्वेश्चंस, यहाँ पे आप देख सकते हैं gk question अगर मैं डालूँ तो इससे रिलेटेड काफ़ी सारी वीडियोस यहाँ पे आ जाएंगी। जैसे आप देख सकते हैं, देखिए आप पाँच दिन पहले डाली थी, उनहत्तर हज़ार व्यूज़ इसके ऊपर आए हैं। और gk question आप देख सकते हैं किस तरीके का है, ये सिंपल क्वेश्चन पूछा हुआ है। और अगल, अगली वीडियो आप देख सकते हैं यहाँ पे सात दिन पहले डाली थी, छियानवे हज़ार व्यूज़ आए हैं सात दिन के अंदर ही। और यहाँ पे एक Month पहले डाली थी, एक सौ के एक लाख साठ हज़ार व्यूज़ इसके ऊपर आए हैं। आप देख सकते हैं सारी वीडियोस पे हज़ारों में व्यूज़ हैं। ये आप देख सकते हैं दस महीने पहले डाली थी तो इस पर 3.7 मिलियन व्यूज़ आ गए हैं। कितना ज़्यादा पोटेंशियल है इस तरह के कंटेंट में। और अब मैं आपको वो चैनल दिखा देता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं बैक आ जाता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे दोबारा सर्च करता हूँ उस चैनल का नाम, जिसका नाम है बी आर जी के स्टडी। काफ़ी बड़ा चैनल है और ये इसी तरीके के gk क्वेश्चंस का चैनल है। आप देख सकते हैं इनके चैनल पे विजिट करते हैं हम और यहाँ पे आप देख सकते हैं 1.7 मिलियन सब्सक्राइबर्स हैं और 382 वीडियोस डाली हैं इन्होंने सिर्फ। और यहाँ पे इनके चैनल पे इतने ज़्यादा सब्सक्राइबर हैं। और यहाँ पे अगर हम इनकी वीडियोस में जाएं और यहाँ पे अगर हम मैं पॉपुलर वीडियोस पे क्लिक करूँ तो आप देख सकते हैं 22 million, 8.8 million, 4.8 million, 4.1 million, 3.8 million, millions में व्यूज़ हैं इनकी जो पॉपुलर हुई हैं वीडियो। और एक दो वीडियो नहीं हुई है, कितनी सारी वीडियोस इनकी मिलियंस में गई हैं आप खुद देख सकते हैं। यहाँ पे ये आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा वीडियोस हैं इनकी जो मिलियंस में हैं और लाखों में भी काफ़ी सारी वीडियोस हैं। तो इस तरीके का कंटेंट आप भी बना सकते हैं। जैसे आप इनकी रिसेंट वीडियो अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर मैं लेटेस्ट वाले पे क्लिक करूँ, यहाँ पे लेटेस्ट पे, तो यहाँ पे आप नीचे देख सकते हैं तीन दिन पहले डाली बाईस हज़ार व्यूज़, पाँच दिन पहले डाली उनहत्तर हज़ार व्यूज़, सात दिन पहले डाली छियानवे हज़ार व्यूज़। इस तरीके से व्यूज़ आपको चैनल पे देखने को मिल रहे हैं। और अगर आप इनकी वीडियो को प्ले करके देखेंगे तो आप देख सकते हैं जैसा आपको यहाँ पे थंबनेल में दिखाई दे रहा है, इस तरीके का क्वेश्चन ही पूछ रहे हैं और वहाँ पे आंसर भी हैं। Question answer simple GK question answer ही पूछ रहे हैं और इन्होंने अपनी आवाज़ भी नहीं डाली, एक रोबोटिक आवाज़ है इसके अंदर, ठीक है। जब आप इसे खुद जाके इस पर खुद चैनल पे जाके विजिट करके इनकी वीडियो को प्ले करके देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, ना इन्होंने वॉइस डाली ना इन्होंने चेहरा दिखाया, सिर्फ ये gk क्वेश्चंस की कॉपी पेस्ट करके वीडियो बना के YouTube पे डाल दी और इससे महीने के लाखों रुपए वो अर्न कर रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने स्टार्टिंग में आपको जो लाइव प्रूफ दिया था वो मैं आपको दोबारा दिखा देता हूँ एक बार, ठीक है। इसी चैनल का मैंने आपको लाइव प्रूफ दिया था। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, क्रोम ब्राउज़र के अंदर जाएंगे। मैंने आपके लिए यहाँ पे वो खोल के रखा हुआ है, ठीक है। तो मैं क्रोम ब्राउज़र के अंदर आ गया हूँ। यहाँ पे सोशल ब्लेड पे हम आ जाएंगे और मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ किस तरीके का चैनल जो मैंने आपको स्टार्टिंग में जिसका लाइव प्रूफ यहाँ पे दिखाया था, इसे रिफ़्रेश कर लेता हूँ मैं आपके लिए, ठीक है। और यहाँ पे आपको जूम करके दिखाता हूँ, ठीक है। ये रहा B R G K study, same profile icon आप देख सकते हैं। यहाँ पे 1.7 मिलियन सब्सक्राइबर्स हैं, तीन सौ बयासी अपलोड्स हैं जैसे मैंने आपको वहाँ पे दिखाया। और यहाँ पे अर्निंग जो मैंने आपको स्टार्टिंग में लाइव प्रूफ दिया छः सौ सत्तासी डॉलर से ग्यारह हज़ार डॉलर तक मंथली अर्निंग हो रही है। तो आप देख सकते हैं लाखों रुपए महीने के कमा रहे हैं इस, इस तरीके के चैनल से।
तो इस तरीके के काफ़ी चैनल हैं जो अर्निंग कर रहे हैं और इनको देखना लोग ज़्यादा पसंद करते हैं, ठीक है, gk क्वेश्चंस की। तो अब मैं आपको सिखाता हूं कि इस तरीके की वीडियो आपको किस तरीके से बनानी है, उसके लिए आपको क्या-क्या करना है। अब वीडियो को आपको पूरा ध्यान से देखना है, थोड़ी लेंथी वीडियो ज़रूर होगी, लेकिन अगर आप इसे सीख लेंगे तो आपके बहुत अच्छी कमाई YouTube से हो सकती है। अब सबसे पहले मैं यहाँ से एप्लीकेशन से बाहर आ जाता हूँ और हम चलते हैं क्रोम ब्राउज़र के अंदर। तो मैं क्रोम ओपन कर लेता हूँ और यहाँ से नया टैब ले लेता हूँ। नया टैब लेने के बाद आपको यहाँ पे गूगल पे आ जाना है। गूगल डॉट कॉम मैं ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पे अब हम सर्च करेंगे interesting GK questions in Hindi, ठीक है। ये लिख के आप सर्च कर देंगे तो आपके सामने ढेरों वेबसाइट्स आ जाएंगी जहाँ से आप क्वेश्चंस ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारे क्वेश्चंस आपके सामने आ जाएंगे। टॉप 1000 भी आ गए, टॉप 100 भी आ गए। तो जो से आपको सही लगते हैं उन पे आप इस यहाँ पे क्लिक कर लेंगे। जैसे मैं अगर इस पे क्लिक कर लूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको क्वेश्चंस मिल गए, हज़ारों क्वेश्चंस आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। आप जितनी बड़ी वीडियो चाहें उतनी बड़ी वीडियो बना सकते हैं। तो यहाँ पे आपको क्वेश्चन मिल गया, यहाँ पे ये पहला क्वेश्चन मिल गया, यहाँ पे आंसर भी लिखा हुआ है, ठीक है। तो हम, हमें क्या करना है, इसको यहाँ से कॉपी कर लूँगा मैं, इस पर क्लिक करके ये हमने यहाँ से कॉपी कर लिया, डी जितने ऑप्शन हैं, ठीक है, यहाँ तक मैंने कॉपी किया। इस पर क्लिक करके यहाँ पे कॉपी पे क्लिक कर लिया, यहाँ से मैंने इसे कॉपी कर लिया। अब हमें क्या करना है, इसको हमें ऑडियो जो चाहिए, हमें अपनी ऑडियो नहीं डालनी, हमें दूसरी ऑडियो डालनी है। तो उसके लिए हमें क्या करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। ये टेक्स्ट हमने यहाँ से कॉपी कर लिया, फिर दूसरा टैब लेना है, दूसरे टैब में गूगल पे आना है और यहाँ पे अब आपको अपने जो टेक्स्ट को है उसको वॉइस में कन्वर्ट करना है। तो टेक्स्ट टू स्पीच, यहाँ पे हम लिखेंगे स्पीच कन्वर्टर, ठीक है। सिंपल हम ये लिखेंगे गूगल पे, गूगल से ही हम कर लेंगे सब कुछ। यहाँ पे सबसे पहले ऊपर काफ़ी सारी
तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शंस आ जाएंगी, काफ़ी सारी वेबसाइट्स आ जाएंगी। तो यहाँ पे आपको सबसे ऊपर जो है वॉइस मेकर वाली, आपको सिंपल इस वाली वेबसाइट के ऊपर जाना है और यहाँ पे आपको जो टेक्स्ट आपने कॉपी किया था वो यहाँ पे पेस्ट कर देना है आपको, ठीक है। मैंने इसे यहाँ पे पेस्ट कर दिया है। उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे आ जाना है, लैंग्वेज और रीजन के अंदर आपको hindi सिलेक्ट करना है, ठीक है। अगर कोई और लैंग्वेज है तो इसको यहाँ पे आपको hindi सिलेक्ट कर लेना है, क्योंकि हमारा जो टेक्स्ट है वो hindi के अंदर है, तो मैं hindi इंडिया इसे सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद नीचे यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी सारी वॉइसेस आपको दे रखी हैं, एक ही फ्री है, बाकी सारी पैसे वाली हैं, प्रीमियम वाली हैं, तो हम फ्री वाली ही यूज़ करेंगे, ठीक है। इस पर ऑटोमेटिक टिक हो रखा है। यहाँ पे हम कन्वर्ट टू स्पीच पे क्लिक कर देंगे, तो मैं इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ।
किस जानवर के दूध में सबसे ज्यादा प्रोटीन होता है?
तो ये यहाँ पे कन्वर्ट हो चुकी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूँ थोड़ा सा। ये आप देख सकते हैं इस तरीके से आपकी ये ऑडियो में कन्वर्ट हो जाएगी।
किस जानवर के दूध में सबसे ज्यादा प्रोटीन होता है? आप।
और यहाँ पे इसी के नीचे यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन दे रखा है, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर मैं क्लिक करता हूँ और ये डाउनलोड होने लग गई। ठीक है, मेरी गैलरी के अंदर डाउनलोड हो गई है। अब हमने टेक्स्ट को ऑडियो में कन्वर्ट कर लिया। ठीक है, हमें पता लग गया कि हमें Gk के लिए जो टेक्स्ट है वो कैसे मिलेगा, उसे ऑडियो में कैसे कन्वर्ट करना है, हमें उसकी वॉइस का पता लग गया, बोलने की ज़रूरत नहीं है, ना फेस दिखाने की ज़रूरत है। ठीक है, अब आपको जैसे कि पता है कि ये आपको YouTube पे अपलोड करना है तो वहाँ पे आपको एज ए वीडियो अपलोड करना पड़ेगा। तो वीडियो बनाने के लिए आपको एक बहुत ही बेहतरीन एप्लीकेशन के अंदर जाना होगा इसे वीडियो में कन्वर्ट करने के लिए, जिसका नाम है काइन मास्टर। तो मैं काइन मास्टर की एप्लीकेशन को यहाँ पे ओपन कर देता हूँ। तो हम आ चुके हैं काइन मास्टर के होम पेज के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे। ठीक है, तो ये एप्लीकेशन मैंने ओपन कर ली। यहाँ पे प्लस वाला जो आइकन दिखाई दे रहा है, हमें इसके ऊपर क्लिक करना है। तो प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके हमें यहाँ पे सिक्सटीन रेशियो नाइन जो यूट्यूब वीडियो का साइज़ होता है वो हमें यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं इसे सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद हमें यहाँ पे एक बैकग्राउंड लेना है, तो यहाँ पे बैकग्राउंड वाले पे मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ से आप कोई भी एक बैकग्राउंड सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैं वाइट वाला बैकग्राउंड सेलेक्ट कर लेता हूँ, इसे ओके कर देता हूँ और इसे मैं खींच के थोड़ा बड़ा कर देता हूँ। जितनी मिनट की आप वीडियो बनाना चाहते हैं वहाँ तक इस बैकग्राउंड को लेके जा सकते हैं। अब यहाँ पे क्या करना है, जो टेक्स्ट हमने कॉपी किया था, जो क्वेश्चन था हमारा, वो हमें यहाँ पे पेस्ट करना है। तो वो कैसे पेस्ट करेंगे, हम लेयर के ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ पे टेक्स्ट का ऑप्शन जो है, हम इस टेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम उसे पेस्ट कर देंगे। ठीक है, इस तरीके से पेस्ट कर दिया मैंने। अभी मैं ऑप्शन हटा देता हूँ यहाँ से। ठीक है, सिर्फ क्वेश्चन क्वेश्चन ही हम अभी यहाँ पे लिखेंगे यहाँ पे। ठीक है, यहाँ तक कर सकते हैं। यहाँ पे आप क्वेश्चन मार्क लगा सकते हैं, जैसे यहाँ पे मैं लगा देता हूँ। उसके बाद ओके कर देंगे। ये यहाँ पे आ गया टेक्स्ट। ठीक है, पहले इसमें जो कलर है इस कलर वाले पे क्लिक करके इसको ब्लैक कर लेंगे। ठीक है, इस तरीके से, या कोई और कलर आप करना चाहें वो यहाँ पे कर सकते हैं। इसे थोड़ा सा पकड़ के जूम कर लेंगे इस तरीके से। ठीक है, यहाँ पे ये इस तरीके से आ गया। यहाँ पे आप कोई और कलर करना चाहते हैं वो कोई और कलर आप यहाँ पे कर सकते हैं। ठीक है, मैं यहाँ पे जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पे रेड कर दिया। ठीक है, रेड आ गया यहाँ पे, या फिर मैं इसे ब्लैक रहने देता हूँ।
ब्लैक कलर हो गया, ठीक है, इस तरीके से। और यहाँ पे इसे भी पकड़ के आप जहाँ तक आपका वीडियो जारी है इस क्वेश्चन के लिए आप वहाँ तक इसे पकड़ के कर सकते हैं, ठीक है, लंबा खींच सकते हैं इसको। उसके बाद यहाँ पे हमें ऑप्शंस लाने हैं, तो यहाँ पे हमें थोड़ा सा आगे जाके ये ऑप्शन लाने चाहिए, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे आके अब यहाँ पे ऑप्शन लेके आता हूँ, तो फिर से लेयर पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और जो हमने कॉपी किया था उसे फिर से यहाँ पे पेस्ट कर लेंगे। पेस्ट करने के बाद ऊपर का हटा देंगे हम यहाँ पे, ठीक है, ऑप्शंस रहने देंगे बस इस तरीके से, ओके कर देंगे। तो यहाँ पे ये सारे ऑप्शंस आ गए हमारे, इन्हें यहाँ पे पकड़ के ले आएंगे, इनका कलर हम रेड कर देते हैं, ठीक है, इस तरीके से, या कोई और कलर कर देते हैं हम इसमें, ग्रीन कर देते हैं या येलो कर देते हैं इस तरीके से, या कोई और कलर हम यहाँ पे देखते हैं, कोई और ब्लू कर देते हैं, ठीक है, इस तरीके से इसको और बड़ा कर लेंगे, यहाँ पे थोड़ा सा छोटा, ठीक है, यहाँ इस तरीके से लगा देंगे इसको, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरीके से ये हो गई, या और थोड़ा छोटा कर लें, यहाँ पे ये सेट हो गया, ठीक है। अब मैं आपको एक बार प्ले करके दिखाता हूँ। तो ये इस तरीके से चल रही है। अभी इसके अंदर हम एक एनिमेशन लगा देते हैं। इन एनिमेशन के अंदर हम जाते हैं और यहाँ से हम इसे पॉप करते हुए दिखाई देते हैं, ठीक है, ओके कर देते हैं। अब मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ, इस तरीके से आएगी। उसके बाद ये ऑप्शंस आ जाएंगे, इसको मैं थोड़ा सा और आगे से ले लेता हूँ, ठीक है, ये ऑप्शंस आ गए। तो ऑप्शंस के अंदर भी अभी यहाँ पे कोई ज़्यादा वो नहीं आ रहा है, तो हम अभी ऑप्शंस में यहाँ पे भी कोई एनिमेशन लगा देते हैं। जैसे मैं यहाँ पे इन एनिमेशन के अंदर जाऊँ तो यहाँ पे मैं एनिमेशन लगा देता हूँ लेटर बाय लेटर का, ठीक है, जिससे एक एक वर्ड यहाँ पे हो इस तरीके से। अब आप देख सकते हैं दोबारा प्ले करके यहाँ पे इस तरीके से ये आएगा और फिर ये लेटर में इस तरीके से आ जाएंगे। अब थोड़ा अच्छा लग रहा है। अब यहाँ पे सबसे आगे आके हमें जो वॉइस हमने डाउनलोड की थी उस वॉइस को यहाँ पे इंसर्ट करना है। वो कैसे करना है, यहाँ पे ऑडियो पे क्लिक करेंगे, ठीक है, जो वॉइस आपने डाउनलोड की थी वो आपकी यहाँ पे आ गई होगी, ठीक है। तो मैं यहाँ पे चेक कर लेता हूँ वो वॉइस कहाँ पे आई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वो वॉइस है, इसे मैं अपनी इस वीडियो के अंदर इंसर्ट कर लेता हूँ।
किस।
तो यहाँ पे मैंने प्लस पे क्लिक करके इसे अपनी वीडियो के अंदर डाल लिया, आप देख सकते हैं। उसके बाद मैं यहाँ पे डन पे क्लिक कर देता हूँ। तो ये 10 सेकंड की वॉइस है, ठीक है, 9 या 10 सेकंड की है। तो यहाँ तक मैं अपनी सारी चीज़ों को यहाँ तक लेके आऊँगा, ठीक है, यहाँ तक है सारी चीज़ें। उसके बाद यहाँ पे हमें अब क्या करना है, मैं आपको ज़रा सा प्ले करके दिखा देता हूँ। इसकी वॉइस को मैं पहले थोड़ा कम कर देता हूँ, ठीक है, ज़्यादा मैं आपको अभी नहीं सुना रहा। यहाँ पे मैं इसकी वॉइस को थोड़ा कम कर देता हूँ, ठीक है, यहाँ पे तिरसठ के आसपास, और आप देख सकते हैं इस तरीके से ये बोलेगा।
किस जानवर के दूध में सबसे ज्यादा प्रोटीन होता है?
ठीक है, इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से ये बोलेगा।
आपके ऑप्शन है ए डॉट गाय के।
आप देखने में भी अच्छा लग रहा है। ठीक है, वॉल्यूम मैं इसका फिर से बढ़ा देता हूँ। ठीक है, सो कर देता हूँ वापस, उसके बाद डन कर देता हूँ। तो ये इस तरीके से आएगा। अब यहाँ पे आपको ज़रूरत क्या है, एक फ़ोटो की। ठीक है, अब मैं आपको यहाँ पे सजेस्ट करूँगा कि आपके आंसर से रिलेटेड आप यहाँ पे फ़ोटो डालें। जैसे यहाँ पे इसका आंसर होगा डी ऑप्शन इसका आंसर है। ठीक है, तो मैं उसी से रिलेटेड यहाँ पे फ़ोटो लगाऊंगा, या आप या आप अपने क्वेश्चन से रिलेटेड लगा सकते हैं। ठीक है, पर मैं सजेस्ट करूँगा आंसर से रिलेटेड लगाएं तो ज़्यादा अच्छा लगता है, देखने में भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। ठीक है, तो गैस करने में भी आसानी होगी पब्लिक को, तो हो सकता है ज़्यादा व्यूज़ भी आएँ उस चीज़ के ऊपर। तो यहाँ से मैं बैक आ जाता हूँ और यहाँ पे भेड़ की मुझे इमेज चाहिए, तो उसके लिए मैं जाता हूँ इमेज सर्च मैन के अंदर। इमेज सर्च मैन के एप्लीकेशन को मैंने ओपन कर लिया और यहाँ पे मैं भेड़ सर्च कर लेता हूँ। ठीक है, तो भेड़ की यहाँ पे काफ़ी सारी इमेजेस आ गई। यहाँ से मैं कोई भी एक इमेज यहाँ पे क्लिक की, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, और इस पर क्लिक करके यहाँ पे नीचे डाउनलोड का ऑप्शन है, इस पर डाउनलोड पे क्लिक करके इसे अलाउ कर देंगे। डाउनलोड कंप्लीट हो गया। ठीक है, वापस आ जाएंगे अपनी एप्लीकेशन के अंदर काइन मास्टर में। अब यहाँ पे हमें अपनी वो इमेज यहाँ पे डालनी है। ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पे, तो वो इमेज हमें यहाँ पे डालनी है। जब हमारे ऑप्शंस आएंगे तो जहाँ पे ऑप्शंस ख़त्म स्टार्ट हो रहे हैं हम वहाँ पे उस इमेज को लेके आएंगे, यहाँ पे यहाँ पे अपने वीडियो को लेके आएंगे और उसके बाद लेयर पे क्लिक करेंगे। लेयर पे क्लिक करने के बाद हम मीडिया में जाके उस फ़ोटो को यहाँ पे लगा देंगे। तो मैं उसे यहाँ पे इंसर्ट कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे वो इमेज आ गई। अब इसको अपने अकॉर्डिंग आप छोटा बड़ा कर सकते हैं। ठीक है, इस तरीके से यहाँ पे लगा दी। तो यहाँ पे आप अब आप देख सकते हैं इस तरीके से ये आ जाएगी इमेज। और इमेज को भी चाहें आप इसमें भी इन एनिमेशन लगा के इसे भी पॉपअप कर सकते हैं। ठीक है, इस तरीके से आपकी वीडियो के साथ ये भी चलेगी। अब इसमें आपको आंसर भी बताना है, तो आंसर के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे लास्ट में जाके आपको थोड़ा सा लास्ट से पहले, ठीक है, यहाँ पे आके यहाँ पे आप टाइमलाइन में क्या कर सकते हैं, यहाँ पे सबसे पहले तो आप इसे इंक्रीज़ कर लें। ठीक है, जितनी आप वीडियो बनाना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग। यहाँ पे मैं इमेज को भी इंक्रीज़ कर लेता हूँ जितनी आपकी वीडियो है उस हिसाब से। ठीक है, ऑडियो को तो हम नहीं कर सकते लेकिन इसको कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ तक हम अपनी वीडियो के ये, ये तो बैकग्राउंड है, इसमें आप और भी इसी तरीके से क्वेश्चंस ला के वीडियो को बहुत लेंथी कर सकते हैं। ठीक है, मैंने इसे थोड़ा-थोड़ा आगे बढ़ा लिया अपनी इमेज के साइज़ को और अपने जो हमारे ऑप्शंस हैं उनको, ठीक है, उनको आगे बढ़ाने के बाद जहाँ पे हमें क्वेश्चन ख़त्म हो रहा है हमारा, यहाँ पे हमें एक टाइमर लगा देंगे हम, ठीक है। उसके लिए हमें सबसे पहले लेयर के अंदर जाना है और यहाँ पे हैंड राइटिंग वाले पे क्लिक करना है और यहाँ से इस हैंड राइटिंग वाले को स्क्वेयर में कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे हमें डी वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है, डी वाले ऑप्शन में करना है हमें, ठीक है। दोबारा से करता हूँ, यहाँ पे डी वाले ऑप्शन को लेना है इस तरीके से, ठीक है, और यहाँ पे डन कर देना है। अब इस हैंड राइटिंग वाले को ही सिलेक्ट करना है और इसमें आपको एक एनिमेशन लगा देना है, ठीक है। तो यहाँ पे सेकंड नंबर पे जो ये सर्कल दिखाई दे रहा है ओवरऑल एनिमेशन का, इस पे क्लिक करना है और यहाँ पे ब्लिंक स्लो पे क्लिक कर देना है, ठीक है, डन कर देंगे इस तरीके से। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है, इस तरीके से डन कर देना है इसको। यहाँ पे क्वेश्चंस को भी आगे बढ़ा देंगे हम, यहाँ पे इस तरीके से ये ब्लिंक होने लग जाएगा और उसके बाद यहाँ पे यहीं पे इसे स्टॉप कर देना है इस तरीके से। यहाँ पे और पीछे कर देते हैं इसको, ठीक है, इस तरीके से जैसे ये वीडियो चलेगी यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ प्ले करके, इस तरीके से ब्लिंक हो जाएगा ये, ठीक है।
के डी डॉट भेड़।
जैसे आंसर होगा लास्ट में जाके आपका ब्लिंक हो जाएगा। इस तरीके से आपको इसमें सारी एडिटिंग कर लेनी है। उसके बाद यहाँ पे आप और ढेरों क्वेश्चन, जितनी वीडियो आप बड़ी करना चाहते हैं उतने ज़्यादा क्वेश्चंस यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं इसी तरीके से, और अपनी वीडियो को बना सकते हैं आप। यहाँ पे वीडियो बनाने के बाद ऊपर आपको शेयर का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको सिंपल इस शेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से अपनी वीडियो को एक्सपोर्ट कर लेना है और इसे YouTube पर डाल देना है। और इस तरीके से आप अपनी gk की वीडियो बना सकते हैं और इसके लिए आप एक नया चैनल भी शुरू कर सकते हैं और उस पर बना के अपनी वीडियोस को डालते रहें। इससे आपको बहुत जल्दी ग्रोथ देखने को मिलेगी और आप महीने के लाखों रुपए इससे अर्न कर पाएंगे।
तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.